हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम sultan है। आज आपको tetragonal और orthorhombic Crystal Systems के बारे में बताऊंगा। ये दो Crystal system भी ऑलमोस्ट एक से एक 90% सिमिलर है। Tetragonal Crystal system आप लेने पर और orthorhombic Crystal system लेने पर इसमें तीन एक्सेस रहेंगे, एक विड्थ, हाइट, डेप्थ, ये तीन एक्सेस रहेंगे। और orthorhombic Crystal system में भी तीन एक्सेस रहेंगे, डेप्थ, विड्थ, हाइट। तीन एक्सेस में दो एक्सेस आपको इक्वल रहेंगे, एक एक्सेस अनइक्वल रहेगा, आइदर लॉन्गर रहेगा या शॉर्टर रहेगा। इस प्रकार से देखिए, इसमें विड्थ और डेप्थ इक्वल है और हाइट ये दोनों से कंपेयर करें तो हाइट कम है। इसको क्या बोलेंगे अपन? Tetragonal Crystal system कहलाता। और इंटरसेक्ट विथ 90 डिग्रीज है तो दो एक्सेस इक्वल रहते, इंटरसेक्ट विथ 90 डिग्रीज है तो उसको tetragonal कहलाता। और orthorhombic Crystal system में आपको दो एक्सेस इक्वल रह के, वन इज अनइक्वल रह के, और इंटरसेक्ट विथ मीन्स अपने को सेंटर टू सेंटर कैलकुलेशन लेने पर ये ऊपर से ये नीचे तक लेने पर सेंटर पॉइंट ये हुआ, इधर इधर से इधर लेने पर सेंटर पॉइंट ये हुआ, और ऊपर ये पॉइंट से ये पॉइंट लेना सेंटर पॉइंट ये हुआ, इधर नीचे की तरफ इधर से इधर लेने पर सेंटर पॉइंट ये हुआ। इसको जब लाइंस मिलाएंगे आपको इस प्रकार से आएंगे, या मोर देन 90 है या लेस देन 90 है। इसको एक्सेस एक से एक 90 डिग्री से ज़्यादा और 90 डिग्री से कम इंटरसेक्ट हुए कहलाता। इस प्रकार से है तो इसको orthorhombic कहलाता। और hexagonal orthorhombic ऑलमोस्ट 90% इक्वल रहेंगे। ये आपको Tetragonal Crystal system आपको पायराइट में दिखेगा और orthorhombic Crystal system आपको टोपाज में दिखेगा। इस प्रकार से आप Crystal system को बेस कर लेते हुए और रफ स्टोन्स को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते। ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो को 4C gem testing lab और जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट हैदराबाद की तरफ से रिलीज़ किया गया।